परदेश में बढ़ रहे माफिया राज और नशाखोरी को खतम करने के लिए जिला पुलिस ने शकंजा कशना सुरू कर दिया है नशे के काले कारोबार को रूखने और एशे शातिरों को पकड़ने के लिए पुलिस जगा जगा चाप पेमारी भी कर रही है नशे के काले कारोबार में सनलिप्त एक बेक्ती को पकड़ने में काम्याबी हासल की है जिला पुलिस अधिक्षक रमनकुमार मिरना ने बताया कि नदाउन ठाना के अंतरगत ये मामला दर्ज हुआ है और नशे का कारोबार करने वाला ये व्यक्ति नदौन का ही रहने वाला है उन्होंने बताय कि पुलिस ने इस शातिर से 11 किलो 158 ग्राम भुक्की बरामत की है रमन कुमार मेना ने कहा कि पुलिस आगामी कारवाई में जुट गई है और ये भी पता लगाया जा रहा है कि इतनी जादा मात्रा में बुक्की कहां से लाई गई है ये एक मकदमा दर्ज हुआ है नादौन थाने के अंतरवत जिसमें NDPS8 के तेहत मामना दर्ज किया है और इसमें एक व्यक्ति जो कि नादौन का ही रहने वाला है गाउं जंदली राजबुता का और इसका नाम जलाल दीन सनाफ नसीब दीन है और इसके कबजे से 11 किलो 188 ग्राम बुक्की पुलिस ने गरावट किये जो की एक काफे बड़ा कैच है और इसके खिलाब जो जाज हम आगे बढ़ा रहे है उसमें हम यह भी देख रहे हैं जी यह कहां से लेकर आया फिलाल मकदमा इसमें दर्ज कर लिया गया है